मंगलवार शाम को बिहार की राजधानी पटना में इंडिगो एयरपोर्ट मैनेजर रुपेश सिंह की हत्या ने सनसनी पैदा कर दी है। विपक्ष चुनाव के दौरान नीतीश पर कानून व्यवस्था न संभाल पाने का आरोप लगातार लगा रहा था। ऐसे में मंगलवार देर शाम हुई हत्या ने पुनः नीतीश के सुशासन पर प्रश्न चिन्ह खड़ा कर दिया है। साथ ही यह भाजपा के लिए भी गंभीर चुनौती है, जिसकी राजनीति का एक महत्वपूर्ण स्तंभ गुड गवर्नेंस का नारा भी है। बिहार अपने आपराधिक इतिहास के लिए भी जाना जाता है। अपराध का व्यवसायीकरण हो जाने के कारण ही लालू प्रसाद के शासन को जंगलराज कहा गया था। नीतीश कुमार उसी जंगल राज को खत्म करने के नारे के साथ बिहार के सत्ता पर काबिज हुए थे, किंतु अब यही जंगल राज का बट्टा उनकी साख पर भी लग गया है। बिहार की दुर्दशा के लिए भाजपा नेतृत्व भी जिम्मेदार है। तिरालीस सीट वाली पार्टी को गृह मंत्रालय देना भाजपा का एक गलत फैसला है। नीतीश को मुख्यमंत्री बनाए रखना भाजपा की मजबूरी है तो भी कम से कम गृहमंत्री के रूप में किसी तेज तर्रार नेता की नियुक्ति तो भाजपा कर ही सकती थी, क्योंकि गृह विभाग हमेशा से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के पास ही रहा है और फिर भी कानून व्यवस्था में कोई सुधार नहीं है। यह प्रश्न एक जिद की नहीं होनी चाहिए, बल्कि राज्य की स्थिति सुधारने के लिए भाजपा को कठोर कदम उठाने की आवश्यकता थी। यदि प्रधानमंत्री और गृह मंत्री क्राइम मुक्त बिहार की बात करते हैं तो नीतीश जैसे कानून व्यवस्था में फेल हो चुके व्यक्ति के हाथों में बिहार की ज़िम्मेदारी देकर वह बिहार के लोगों में अपना भरोसा खो रहे हैं। आंकड़ों की बात करें तो बिहार आज भी अपराध के लगभग हर क्षेत्र में दूसरे नंबर पर है, जबकि उसकी आबादी उत्तर प्रदेश से करीब आधी है। पिछले पाँच सालों में बिहार में मर्डर, डकैती, लूट एवं किडनैपिंग की संख्या बढ़ी है। बिहार भले ही अच्छे विकास दर के साथ आगे बढ़ रहा है, लेकिन इसके बाद भी यहाँ बेरोजगारी दर 12 प्रतिशत है, जो राष्ट्रीय दर 6.7 से बहुत अधिक है। बिहार की 80 प्रतिशत जनसंख्या कृषि कार्यों में लगी है, जो वास्तव में अदृश्य बेरोजगारी की दशा को दिखाता है। कृषि कार्य में व्यस्त अतिरिक्त श्रम मूलतः इंडस्ट्री में कार्यरत होना चाहिए, जिससे बेरोजगारी की समस्या को ज़्यादा बेहतर ढंग से सुलझाया जा सकता था। खराब कानून व्यवस्था के कारण बिहार कभी भी विदेशी और निजी निवेश का बड़ा केंद्र नहीं बन सका। बिहार की कानून व्यवस्था बदतर से ठीक की स्थिति में आई है, बेहतर नहीं हुई है। सबसे बड़ी बात, नीतीश का चेहरा निवेशकों में वैसा भरोसा नहीं पैदा कर पा रहा जैसा योगी आदित्यनाथ ने उत्तर प्रदेश में करके दिखाया है। नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के आंकड़ों के अनुसार उत्तर प्रदेश में क्राइम रेट राष्ट्रीय स्तर से कम रहा है। देश की 17 प्रतिशत आबादी वाला प्रदेश होकर भी यह पूरे देश का क्राइम रेट का 10 प्रतिशत हिस्सेदार है। इसकी तुलना केरल से करें तो वह क्राइम रेट में 8 प्रतिशत की हिस्सेदारी रखता है, जबकि देश की आबादी में केरल का केवल 3 प्रतिशत का हिस्सा है।
बिहार में औद्योगिक विकास न होने के पीछे का कारण नीतीश बाबू ये बताते हैं कि हम एक लैंडलॉक प्रदेश में हैं, हमारे पास समुद्र नहीं है, इसलिए हम विकास नहीं कर पाए। परंतु ये नहीं बताते कि खुद वे एक अक्षम मुख्यमंत्री हैं जिनके कार्यकाल में कानून व्यवस्था की धज्जियां उड़ी हैं। किसी भी राज्य में विकास की पहली बुनियाद अपराध पर नियंत्रण करने से शुरू होती है और नीतीश कुमार इसमें विफल साबित हुए हैं। यदि आज बिहार जंगल राज की तरफ जा रहा है तो इसके लिए नीतीश के साथ भाजपा भी जिम्मेदार है, जिसने बिहार के लोगों से किए हुए अपने वादों का मान नहीं रखा और नीतीश जैसे एक अक्षम व्यक्ति को गृह मंत्रालय देकर अपराध के दलदल में बिहार को फंसा दिया है।